हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ आपकी समिक्षा और ये है आपका चैनल बच्पन के दिन आज क्या है नाइन्थ में 2021 हर साल में के सेकेंड संडे को हम मदर्स डे सेलिब्रेट करते हैं आज हम भी कुछ ऐसा ही करने वाले हैं अपनी मा के लिए कुछ बनाने वाले हैं सबसे पहले किसी भी कलर के पेपर जो आपके पास अवेलेबल हो ग्लिटर शीट ग्लू सीजर्स स्केच पैं पैंसिल और फोल्ड करने के लिए पैं की रिफिल सर्कल बनाने के लिए आप कोई भी रांड शेप का कैप ले सकते हैं तो हम यह अक्टिविटी स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम बनाएंगे ब्राउन पेपर का बुकेड स्क्वेर शेप का यह ब्राउन कलर का पेपर लेंगे हम डार्ट कलर का इसको इस तरह से राउंड करेंगे फोल्ड करेंगे इस कौरोना पीरियड में आप अपनी ममा को यह गिफ्ट दे सकते हैं इस तरह से राउंड हो गया है फोल्ड हो गया यह पेपर और हमें चाहिए एक न्यूस पेपर न्यूस पेपर की हम छोटी छोटी पेपर बॉल्स बना लेंगे इस तरह से पोल्ड करके जब तक यह सूख जाएगा और यह पेपर बॉल्स हमें इस के अंतरा डालनी है जिससे यह हार्ड हो जाएगा न्यूस पेपर की पेपर बॉल्स शोटी शोटी हम यह डाल देंगे इसमें इसको सूखने देते हैं एक साइट रग देते हैं फिर हम कलर पेपर लेकर प्लास बनाना स्टार्ट करते हैं राउंड शेप का कोई भी कैप ले सकते हैं उसमें एक सर्कल बनाएंगे पैंसल की हल्प से इस तरह से इसे सीजर्स की हल्प से कट करना स्टार्ट करते हैं देखिए इसको जलेवी की तरह कट करना है इससे आप बहुत इन ब्यूटिफिल फ्लार्स बना सकते हैं कोई भी कलर पेपर ले सकते हैं और तरह तरह की कलर के फ्लार्स बना सकते हैं इस बुके को डैकॉरेट करने लिए इसको चलेडी के shape में round and round अंदर ये अंदर गुमा गुमा के cut करना है ये देखिए बच्चो ये आपको छोटा सा circle छोड़ देना है अब ये जो corner point है इसमें pan की refill लगाकर इसको आपको fold करना स्टार्ट करना है ये इस तरह से ये पूरा paper आपको fold करना है इससे बहुती beautiful flower आप बना सकते है ये देखिए end तक आपको fold करना है बस वो जो circle बचा था वो आपको छोड़ देना है ये देखिए ये छोटा सा circle बचा था इसको थोड़ा सा फ्रीज होड़ना है फ्लार को ये देखिए कितने सुंदर इसमें अंदर design बन गई है ये देखिए इस तरह से आप कोई भी color के flowers ले सकते हैं कोई भी color के paper लेकर flower बना सकते हैं ये जो circle चूटा हुआ है उसमें glue की help से इसको paste करते थें इससे ये flower खुलेगा नहीं इस तरह से हम डिफ्रिंट कलर के paper लेकर multi color के flowers इस bouquet में decorate कर सकते हैं ये देखिए pink, orange, green, blue जो भी color के paper आपके पास हो ठीक है अब ये bouquet आपका सुख्या है इसमें ये आपने ही टाल दिया है एक और circle आप बनाएंगे और इसकी उपर से paste कर देंगे इससी नियूस पेपर मा देखें कुछ craft papers तो होगे आपके पास स्कूल के activity के रखे रहते हैं इस lockdown period में हम कुछ और नहीं दे सकते पनी ममा को तो ये bouquet बना कर दे सकते हैं कम से कमें इस तरह से इसको कवर कर देंगे इससे नियूस पेपर ना देखें अब एक एक फ्लार इसमें पेस्ट कर देंगे ये इस तरह से दिखेगा अब जहां आपको फ्लार लगाने है यहां पे थुगा थुगा ख्लू लगाकर अब ये फ्लार्स रख देंगे जसी ये इस तरह से ये बुके डैपलेट हो गया ये देखकर आपकी ममा पहत ही कुछ हो जाएंगी देखिए कितने सुन्दर फ्लार्स हैं जो भी कलर हो आप उसको लगाकर ये फ्लार्स बना सकते हैं अब ये सामने का पाट डैकोरेट करने के लिए हम ये एक लेटा शीट लेंगे इसको पीछे साइट से इसमें एक बो बनाएंगे ये देखिए इस तरह से इसको एक साइट रख देते हैं वस्टेबलर से इंको अटेच्च कर देगे ये देखिए इससे हम बुके डैकोरेट कर सकते हैं ये देखिए कितना सुंदर बुके बन गया ये बनाया है मैंने अपनी ममा के लिए जल्दी से पेपर्स उठाइए और बनाना स्टार्ट कर दीजे फॉर मदर्स डे आपकी ममा बहुत खुश हो जाएगी ममा आपको निस्वार्थ भाव से प्रेम करती है आप जल्दी से गिफ्ट देजे तांच